हेलो एवरीवन, आज हमें पढ़ना है एक बहुत ही इजी सा टॉपिक। अब ये टॉपिक इजी क्यों है? तो हमें बहुत अच्छे से पता है कि जब हम कोई पढ़ा हुआ टॉपिक वापस से पढ़ते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है, बिकॉज जस्ट हमें क्या करना होता है, उसका रिविजन करना होता है। फाइन, तो आज हम वही काम कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। किसका? तो देखो टॉपिक कितना अच्छा सा लग रहा है ना आपको, Nitrogen Fixation. याद आ रहा है कुछ? पहले भी हमने इसको पढ़ा है Nitrogen Fixation के बारे में, पहले हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। कहाँ पढ़ा है हमने? तो हमने प्रीवियस चैप्टर के अंदर पढ़ा था कि Nitrogen Fixation नाम की चीज होती है। क्यों होती है? बिकॉज हमें नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट होती है और हम नाइट्रोजन को यूटिलाइज करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले नाइट्रोजन का फिक्सेशन किया जाता है। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. देखो सबसे पहली चीज तो ये कि हम नाइट्रोजन का यूज ही क्यों करें, हमारे पास कोई रीजन तो हो किसी चीज को यूज करने का। तो Nitrogen Fixation तो करेंगे, वेल एंड गुड, लेकिन Nitrogen Fixation करने के बाद, करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए, बात तो क्या पता होगा, पहले हमें पता होना चाहिए कि हम नाइट्रोजन का यूज ही क्यों कर रहे हैं। अच्छा, एक सिंपल सी चीज मैं आपको पूछती हूँ कि भाई हमें इतने सारे न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, हमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो क्या हमें उसमें एक और चीज की रिक्वायरमेंट है जो कि है नाइट्रोजन? क्या आपको नाइट्रोजन की भी रिक्वायरमेंट है? अब मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को लगेगा कि नहीं, हमें नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट तो नहीं है, हमें तो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है, हमें विटामिन्स की रिक्वायरमेंट है, और ऐसे ही हमें मिनरल्स की और फैट की रिक्वायरमेंट है, कार्बोहाइड्रेट्स की रिक्वायरमेंट है, और अगर गैसेस में देखे, देखें तो हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, उसके अलावा हमें किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो फिर नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट हमें कैसे पता चलेगी? मतलब अगर हमें नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट है भी तो हम नाइट्रोजन लेंगे कैसे? और सबसे पहली चीज़ तो ये कि जब रिक्वायरमेंट है ही नहीं नाइट्रोजन की तो लेना ही क्यों है? और अगर मैं आपसे बोलूं कि नहीं, आपको नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट होती है, कैसा लगा सुन के? अच्छा लगा? बिल्कुल लगा होगा। और ऑलरेडी जिन्होंने ये टॉपिक पहले पढ़ा है, मतलब जब हमने प्रीवियस चैप्टर पढ़ा था, जिन्होंने उस वीडियो को देखा है नाइट्रोजन के बारे में जब पढ़ाया गया था, तो उनको पता होगा कि नाइट्रोजन क्यों रिक्वायर्ड होता है। बट जो लोग आज नए हैं, जो एक्चुअली सिर्फ इसी को पढ़ रहे हैं, यानी स्टार्टिंग में, अ, सारे वीडियोस उन्होंने मिस कर दिए हैं, अब इनको अगर देख रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार फिर हम बता देते हैं कि ह्यूमन बॉडी को इवन जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, सारे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म को नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट होती है। कैसे होती है और कहाँ होती है? तो देखो, ऑक्सीजन तो हमने सुना ही है, बाकी सारी चीजें हमने सुनी है, लेकिन नाइट्रोजन के बारे में नहीं सुना। तो नाइट्रोजन से बनता है अमीनो एसिड। जब नाइट्रोजन को मिक्स किया जाता है, जब नाइट्रोजन के कंपाउंड्स बनाए जाते हैं, तो नाइट्रोजन से क्या बनता है? अमीनो एसिड बनता है। अच्छा, तो क्या हमें अमीनो एसिड की रिक्वायरमेंट है? वो भी नहीं सुना हमने तो कभी। कोई बात नहीं, उससे आगे और आ जाओ। तो अमीनो एसिड से क्या बन रहा है? प्रोटीन। देखो नाइट्रोजन से क्या बना? अमीनो एसिड, और अमीनो एसिड से, एसिड से क्या बनेगा? प्रोटीन बनेगा। अच्छा, ये नाम तो थोड़ा सुना सुना लग रहा है।
ये नाम सुना सुना लग रहा है और ये भी पता है कि इस चीज की हमें बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। जो ग्रोइंग चिल्ड्रन होते हैं उनको सबसे ज्यादा प्रोटीन दिया जाता है, और उसके अलावा भी जब कभी हम बीमार पड़ जाते हैं, जब कभी हम वीक हो जाते हैं, या जब कभी हमारी बॉडी को हील अप होने की रिक्वायरमेंट होती है, तब भी हमें ज़्यादा प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। अदरवाइज भी देखा जाए तो जब हम बैलेंस डाइट लेते हैं तो उसमें भी एक एडिक्वेट क्वांटिटी का प्रोटीन हमारी बॉडी में जाना चाहिए बैलेंस डाइट के थ्रू। तो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट तो हमें है और ये हमें बहुत ही अच्छे से पता है। हमारी बॉडी को बिल्ड करना है, हमारी बॉडी को मेंटेन करना है, हमारी बॉडी को हील अप करना है, तो हमें किसकी जरूरत होती है? प्रोटीन की जरूरत होती है। फाइन। अब ये प्रोटीन कहाँ से आएगा? तो प्रोटीन बनता है एमिनो एसिड से, और एमिनो एसिड कहाँ से आएगा? तो एमिनो एसिड बनता है नाइट्रोजन से। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो क्या हमें नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट नहीं है? बिल्कुल है, हमें तो नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट है। अगर नाइट्रोजन नहीं होगा तो एमिनो एसिड नहीं बनेगा और साथ ही साथ प्रोटीन भी नहीं बनेगा, और हमें तो इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। दैट इज वाई हम ये कह सकते हैं कि हमें नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट है। अच्छा, अगर नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट है तो एक काम कर लेते हैं, एनवायरमेंट में इतना सारा नाइट्रोजन तो है भाई, जब हमने एयर कंपोजिशन के बारे में पढ़ा हुआ है तो एयर कंपोजिशन में क्या होता है, सबसे ज्यादा क्वांटिटी में, मतलब 78% ऑफ क्या है उसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट है। तो जब एनवायरनमेंट में इतना ज्यादा नाइट्रोजन है तो क्यों नहीं हम वहीं से ले लें? जैसे हम ऑक्सीजन को इनहेल इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं, वैसे ही क्यों नहीं हम नाइट्रोजन को ही इनहेल कर ले? पॉसिबल है? नहीं है, बिकॉज हमने तो यही पढ़ा है स्टार्टिंग से कि हम सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, हम और किसी गैस को इनहेल नहीं कर सकते। तो नाइट्रोजन कहाँ से लेंगे? जब हम एटमॉस्फेयर से नहीं ले रहे हैं तो हम कहाँ से लेंगे? तो हम लेंगे प्लांट्स के थ्रू। अब क्या प्लांट बॉडी इनहेल करती है नाइट्रोजन को? तो नहीं, हमने तो उसमें भी नहीं सुना। हमने तो ये सुना था कि स्टोमेटा के थ्रू ओनली क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज तो होता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ही गैस एक्सचेंज होता है, और तो किसी का नहीं होता। तो वहां भी वो नाइट्रोजन नहीं ले पा रहे हैं, तो फिर कैसे लेंगे? एक्चुअली द प्रॉब्लम इज कि ह्यूमन बॉडी या अदर कोई जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, प्लांट बॉडी को छोड़कर जितने भी एनिमल्स है, लिविंग जो ह्यूमन बॉडीज है, वो नाइट्रोजन को कभी भी यूज करके एमिनो एसिड या प्रोटीन नहीं बना सकती। क्यों नहीं बना सकती? तो हमारी बॉडी तो फूड भी सिंथेसाइज नहीं करती है। ऐसा नहीं हो सकता कभी कि सनलाइट को हमने ले लिया, कार्बन डाइऑक्साइड को ले लिया और न्यूट्रिएंट्स को ले लिया और हम खुद ही खाना बना रहे हैं हमारी बॉडी में। ऐसा तो पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब है कि हमारी बॉडी खुद कभी भी खाना सिंथेसाइज नहीं करती है, वो हमेशा किसके लिए, किसके ऊपर डिपेंडेंट होती है? प्लांट के ऊपर डिपेंडेंट होती है, चाहे वो एनिमल बॉडी है चाहे वो ह्यूमन बॉडी है, दोनों ही कभी भी अपना खाना खुद सिंथेसाइज नहीं करते हैं, हमेशा वो प्लांट बॉडी के ऊपर ही डिपेंडेंट होते हैं। फाइन। तो वैसे ही नाइट्रोजन के लिए, मतलब प्रोटीन के लिए, नाइट्रोजन के लिए नहीं, प्रोटीन के लिए भी क्या होगा, ह्यूमन बॉडी या एनिमल बॉडी जो है वो प्लांट के ऊपर ही डिपेंडेंट रहेगी, वो कभी भी नाइट्रोजन को एनवायरनमेंट से लेकर और प्रोटीन को सिंथेसाइज नहीं कर सकती है, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो अब आ जाते हैं हम प्लांट पे कि इतना तो हमें क्लियर हो गया है कि प्लांट बॉडी क्या करती है, नाइट्रोजन को लेगी, एमिनो एसिड बनाएगी और प्रोटीन बना देगी। लेकिन वो नाइट्रोजन लेगी कैसे? तो नाइट्रोजन को लेने के लिए सबसे पहले नाइट्रोजन का सॉइल में आना बहुत जरूरी है। नाइट्रोजन का सॉइल में आना बहुत जरूरी है बिकॉज एनवायरनमेंट में से, एटमॉस्फेयर से, एयर से, अपने सराउंडिंग से प्लांट कभी भी नाइट्रोजन को इनहेल नहीं कर सकता, वो कभी भी नाइट्रोजन को ले नहीं सकता। और जब वो नाइट्रोजन को नहीं ले सकता है तो फिर क्या करेगा, आ, कोई ना कोई सोर्स तो होना चाहिए अदर। तो हमने पढ़ा है कि प्लांट बॉडी जो है, प्लांट बॉडी कहाँ कहाँ से अपने चीजें अरेंज करती है। एक तो वो सनलाइट लेती है, उसके अलावा वो क्या कर रही है, एयर से कार्बन लेती है और कार्बन के साथ साथ ऑक्सीजन भी लेती है। वाटर से उसको क्या मिलता है, वाटर से मिलता है हाइड्रोजन, और बाकी जो रिमेनिंग जो होते हैं वो सॉइल से मिलते हैं। और सॉइल में भी कौन से न्यूट्रिएंट पढ़े थे हमने, हमने पढ़ा था मैक्रो न्यूट्रिएंट एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट, और उनमें एक नाम और देखा था कि इसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है एनपीके। एनपीके का मतलब nitrogen, phosphorus and potassium. Nitrogen, phosphorus और पोटेशियम, ये तीनों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है प्लांट बॉडी के लिए, जो कि कहाँ से आते हैं, सॉइल से आते हैं। अब देखो, जब हम ही बोल रहे हैं कि नाइट्रोजन कहाँ से मिलेगा प्लांट बॉडी को, सॉइल में से मिलेगा, तो नाइट्रोजन का सॉइल के अंदर जाना बहुत जरूरी है। जब तक कि सॉइल जो है, सॉइल के अंदर नाइट्रोजन नहीं जाएगा तब तक प्लांट बॉडी उसको नहीं ले पाएगी और ना ही वो उससे एमिनो एसिड और ना ही फिर प्रोटीन बना पाएगी। So the main thing is कि नाइट्रोजन का एयर से सॉइल के अंदर जाना, उसी को ही तो हम Nitrogen Fixation कह देते हैं। देखो, एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन बहुत ज्यादा क्वांटिटी में है, लेकिन वहां से सॉइल के अंदर उसका मिक्स हो जाना, इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Nitrogen Fixation कहते हैं। सो आई होप कि एटलीस्ट आपको नाम इसका क्लियर हो गया है कि भाई Nitrogen Fixation जो है वो होता क्या है और कैसे होगा, ठीक है। अच्छा, एयर से, एयर से सॉइल में जाना, ये तो हमें क्लियर हो गया कि एयर से नाइट्रोजन आएगी, सॉइल के अंदर जाके मिक्स हो जाएगी और उसके बाद प्लांट बॉडी उसको ग्रैब कर लेगी या एब्जॉर्ब कर लेगी। फाइन, इतनी चीज तो क्लियर है। लेकिन एनवायरनमेंट के अंदर से सॉइल के अंदर जो नाइट्रोजन है वो क्या डायरेक्ट चली जाएगी कि ठीक है आज इसका मन हो, मन हो गया कुछ मॉलिक्यूल्स का तो वो जाके सॉइल के अंदर मिक्स हो गए, तो ऐसा तो पॉसिबल हो नहीं सकता। ऐसा अगर नहीं होता है तो फिर क्या होगा, यहाँ पर भी एक डिफरेंट प्रोसेस होता है, एक डिफरेंट Microorganism काम करते हैं यहाँ पर, जो कि क्या करेंगे, नाइट्रोजन को सॉइल के अंदर लाने का काम करेंगे। देखो ये नाइट्रोजन एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है, इसको सॉइल के अंदर लाना है, तो यहाँ पर भी एक स्पेशल टाइप के कुछ बैक्टीरिया होंगे, कुछ Microorganism होंगे, वो वर्क करेंगे तभी ये हो पाएगा, अदरवाइज नाइट्रोजन का फिक्सेशन पॉसिबल नहीं है। अब होता क्या है, तो हमने पहले भी पढ़ा है और हम इसको फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कुछ कौन से प्लांट्स होते हैं, लेगुमिनस प्लांट्स होते हैं, और लेगुमिनस प्लांट्स की रूट्स के अंदर, लेगुमिनस प्लांट्स की रूट्स के अंदर कौन रहता है, तो उनकी रूट्स के अंदर होता है रूट नोड्यूल्स।
उनके रूट्स में क्या होता है, रूट नोड्यूल्स होते हैं, मतलब कि कुछ गांठे टाइप, टाइप कुछ होता है। अब उन्हीं गांठों के अंदर एक बैक्टीरिया रहता है जिसको कि हम कहते हैं राइजोबियम। उस बैक्टीरिया को हम कहते हैं राइजोबियम। और ये राइजोबियम क्या काम करता है? राइजोबियम Nitrogen Fixation का काम करता है। दैट मीन्स कि इस बैक्टीरिया को हम क्या कहेंगे? नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कहेंगे। देखो, जो बैक्टीरिया, जो Microorganism क्या कर रहा है, नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम कर रहा है, इसका मतलब है हम उसे कहेंगे नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। फाइन। और ये क्या होते हैं? ये बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सर होते हैं। बायोलॉजी ने मतलब कि एनवायरनमेंट ने अपने आप ही बनाए हैं, नेचर ने खुद ने बनाए हैं। हमें इसके लिए कुछ भी स्पेशल बनाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। नेचर ने जब ये वे दिया है कि भाई हाँ आपको नाइट्रोजन लेना है, अमीनो एसिड बनाना है और प्रोटीन बनाना है, तो नेचर ने ऑलरेडी डिसाइड कर रखा है कि आपको नाइट्रोजन किस फॉर्म में और किस वे में मिलने वाला है। सो, जो लेगुमिनस प्लांट्स होते हैं, उन लेगुमिनस प्लांट्स के मतलब स्पेशली अगर लेगुमिनस प्लांट याद नहीं रहे तो हमें क्या याद रखना है? चने के पौधे याद रख लो, हम मटर के पौधे याद रख सकते हैं। मटर तो सबसे पहले याद रहने वाली चीज है क्योंकि मम्मी पूरे टाइम हमें छिलवाती जरूर है पूरी सर्दियों में। चले, सो लेगुमिनस प्लांट्स की रूट्स में क्या होता है? रूट नोड्यूल्स होते हैं। इनकी रूट्स में क्या होगा? रूट नोड्यूल्स होते हैं। और इन रूट नोड्यूल्स के अंदर कौन प्रेजेंट होता है? इन रूट नोड्यूल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं राइजोबियम। और ये राइजोबियम क्या करते हैं? ये राइजोबियम नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करते हैं। दैट इज वाई हम इनको कहते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। नाइट्रोजन को ये क्या करेंगे? एनवायरनमेंट से लेंगे और उसके बाद उसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे? अमोनिया में कन्वर्ट कर देंगे। दैट इज वाई हमने इसको क्या कहा कि ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, ये नाइट्रोजन को सॉइल के अंदर फिक्स करने का काम करता है, ताकि उस प्लांट के लिए थोड़ा सा इजी हो जाए कि उसके बाद भी और बैक्टीरिया काम आएँगे। ऐसा नहीं कि उसके बाद बैक्टीरियाज नहीं होंगे, उसके बाद भी बहुत सारे बैक्टीरियाज वर्क करेंगे और वो उसको नाइट्रोजन के कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देंगे, ताकि प्लांट क्या करे, उसको एब्जॉर्ब कर सके और प्लांट बॉडी को क्या मिल सके, नाइट्रोजन मिल सके। लेकिन अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, Nitrogen Fixation पढ़ रहे हैं ओनली, जो कि हमें nitrogen cycle को समझने में हेल्प करेगा। दैट इज वाई हम सब अभी यहाँ तक पढ़ेंगे कि यहाँ एयर से जो सॉइल के अंदर है, एयर से सॉइल के अंदर नाइट्रोजन का आना Nitrogen Fixation कहलाता है। और ये करता कौन है, तो इस लेगुमिनस प्लांट की रूट्स के अंदर रहने वाला एक पर्टिकुलर टाइप का bacteria that is called rhizobium, और वो ये करता है, वो सॉइल से एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को लेता है, सॉइल से नहीं, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को लेता है और सॉइल के अंदर उसको मिक्स कर देता है। और किस फॉर्म में करेगा, तो अमोनिया बनाने के बाद में करेगा। फाइन, चले, सो आई होप कि इतना तो क्लियर हो गया है कि एक प्लांट के अंदर डायरेक्टली जो है नाइट्रोजन भी फिक्स हो सकता है, किसकी वजह से, लेगुमिनस प्लांट की वजह से और उसके अंदर रहने वाले राइजोबियम की वजह से। उसके अलावा एक और चीज होती है, एक और चीज क्या होती है, एक और वे होता है, एक और Microorganism होता है जिसकी वजह से नाइट्रोजन को फिक्स किया जा सकता है, that is blue green algae. क्या होता है ये, ये होता है ब्लू ग्रीन एल्गी। और ब्लू ग्रीन एल्गी क्या करती है, तो ब्लू ग्रीन एल्गी जो है वो नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करती है। ये भी नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया में ही आता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग एल्गी है ये। ब्लू ग्रीन एल्गी क्या करती है, नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कौन-कौन से Microorganism ऐसे हैं जो कि Nitrogen Fixation का काम करते हैं, तो वो कौन होंगे? एक तो होगा ब्लू ग्रीन एल्गी और एक कौन हो जाएगा आपका राइजोबियम। नाम बिल्कुल नहीं भूलना है, बहुत इजी नाम है, जितनी बार आप सुनेंगे उतनी बार आपको ये याद भी होता चला जाएगा। अच्छा, Microorganism की बात तो ठीक है, लेकिन उसके अलावा भी नाइट्रोजन को फिक्स किया जा सकता है। कैसे किया जाता है? तो लाइटनिंग के थ्रू किया जाता है। लाइटनिंग के थ्रू भी क्या कर सकते हैं, नाइट्रोजन को फिक्स किया जा सकता है। कैसे होगा? तो देखो, एयर के अंदर नाइट्रोजन जो है वो ओनली एन नहीं होता। एयर के अंदर कभी भी नाइट्रोजन ओनली एन नहीं रहेगा। वो क्या करता है, वो अपने ही जैसे एक फ्रेंड को साथ में लेके उसके बाद एलिमेंटल फॉर्म में रहता है। नाइट्रोजन कभी भी सिंगल सिंगल ऐसे ही वहां पे सर्वाइव नहीं कर सकता एटमॉस्फेयर के अंदर। That is why क्या होगा, ये अपने एक फ्रेंड को लेता है, दोनों जने साथ में एक बॉन्ड बनाते हैं और उस बॉन्ड की वजह से फ्रेंडशिप बैंड बांधते हो ना आप भी एक दूसरे को, वैसे ये भी क्या करते हैं, फ्रेंडशिप का एक बॉन्ड बनाते हैं और उस बॉन्ड बनाने के बाद में अपनी एलिमेंटल फॉर्म के अंदर वो वहां पर एनवायरनमेंट के अंदर रहते हैं। इसीलिए हम उसको क्या लिखते हैं, एन टू लिखते हैं। इसीलिए हम इसे एन टू लिखते हैं because ये कभी भी एन की फॉर्म में नहीं होगा। दो नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल्स जो है वो कंबाइन होके एलिमेंटल फॉर्म के अंदर ही एटमॉस्फेयर के अंदर रह पाएंगे। तो जब एटमॉस्फेयर के अंदर ये एन टू प्रेजेंट है और जब लाइटनिंग होगी तो लाइटनिंग में जो ज्यादा टेम्परेचर और ज्यादा प्रेशर की वजह से क्या होगा कि ये नाइट्रोजन को ब्रेक कर देगी, मतलब एन और एन में कन्वर्ट कर देगी। जो इनके बीच का बॉन्ड होगा, जो इनके बीच का ये बॉन्ड था, ये उसको लाइटनिंग क्या करेगी, इसको ब्रेक कर देगी। लाइटनिंग ने क्या किया, इसको ब्रेक कर दिया और ब्रेक करने के बाद क्या होगा, ब्रेक करने के बाद एक बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है जिसकी वजह से नाइट्रोजन को सॉइल के अंदर फिक्स किया जा सकता है, यानी कि Nitrogen Fixation किया जा सकता है। तो अभी के लिए तो आपको सिर्फ ये याद रखना है कि ब्लू ग्रीन एल्गी भी क्या करती है, Nitrogen Fixation का काम करती है। राइजोबियम किस तरह से Nitrogen Fixation का काम करता है, एंड Microorganism के अलावा भी एक मेथड होता है जिसकी वजह से Nitrogen Fixation हो सकता है। कौन सा मेथड है वो? तो वो है लाइटनिंग। लाइटनिंग का प्रोसेस हम सबको पता होता है, हम इसे डिटेल में भी क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, because हमारे चैप्टर का नाम है Microorganism, तो हम सिर्फ और सिर्फ Microorganism के बारे में ही डिटेल में पढ़ेंगे because हमारे सिलेबस में ही इतना है भाई। सिलेबस से आगे जाएंगे तो बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, तो वो हमें होना नहीं है। छोटे छोटे बच्चे हैं, क्या कर सकते हैं, इतना हमारे माइंड में रहता नहीं है ना, इसलिए चलो। सो लाइटनिंग के टाइम पे क्या होगा, ज्यादा टेम्परेचर और ज्यादा प्रेशर की वजह से ये जो एन और एन है, मतलब कि जो एन एलिमेंटल फॉर्म में था, दोनों ही क्या होंगे, सेपरेट हो जाएंगे। उनका जो फ्रेंडशिप बैंड था वो टूट जाएगा, मतलब फ्रेंडशिप का जो बॉन्ड था इन दोनों का वो क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा लाइटनिंग के थ्रू, और उसके बाद ये सॉइल में फिक्स हो, हो जाएंगे, यानी कि Nitrogen Fixation का काम हो जाएगा। और डायरेक्टली नहीं होगा, बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस है ये। बस हाँ, अभी के लिए आपको ये याद रखना है कि लाइटनिंग भी एक ऐसा प्रोसेस है जो Nitrogen Fixation का काम करता है। फाइन, सो आई होप कि आपको Nitrogen Fixation क्लियर हो गया है।
अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि nitrogen cycle क्या होता है। nitrogen cycle को समझने के लिए आपको nitrogen fixation समझना बहुत ज्यादा जरूरी था। अगर ये समझ में नहीं आएगा तो nitrogen cycle भी क्लियर नहीं हो पाएगा। दैट इज वाई पहले ये पढ़ा है हमने, और नेक्स्ट वीडियो में हम डील करेंगे nitrogen cycle से। Thank you so much.